नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो russia और ukraine के बीच में जो चल रहा युद्ध है उसको लगभग एक महीना पूरा हो चुका है, लेकिन अभी भी युद्ध थमने का नाम नहीं ले रहा है। और इसी बीच कई सारे विशेषज्ञ इस चीज को कह रहे हैं कि अगर हम लोग Finlandization के ऑप्शन को मान लें तो शायद ये वाला युद्ध यहाँ पे समाप्त हो सकता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं इंडियन एक्सप्रेस का एक आर्टिकल सामने आया, आज से दो दिन पहले की बात है कि what is Finlandization, जो कि ukraine के लिए एक पॉसिबल ऑप्शन की तरह सामने पेश किया जा रहा है। समझेंगे कि एग्जैक्टली ये चीज क्या होती है, ऑल्सो जानेंगे कि क्या इसका लेना देना Finland के साथ भी है या फिर नहीं, एंड ऑल्सो जानेंगे कि क्या ukraine के लिए ये एक पॉसिबल ऑप्शन बन भी सकती है या फिर नहीं। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग जुड़ सकते हैं using this particular handle on the Unacademy app as well. Also Unacademy आपके लिए आयोजित कर रहा है साल का सबसे बड़ा स्कॉलरशिप टेस्ट जो कि ट्वेंटी सेवन्थ मार्च को होगा। इसमें हिस्सा लेते हैं अगर आप लोग तो आपको कई सारी scholarships और कई सारे रिवॉर्ड जीतने का मौका मिलेगा। Please use the code ANIUPSC in order to enroll in this particular test, right. So as I told you कि लगभग एक महीना पूरा हो चुका है और अभी तक कुछ समझ नहीं आ रहा। It remains totally unclear when and how the war might end. In fact ये भी समझ नहीं आ रहा कि ये जो युद्ध है ये और कितना लंबा चलने वाला है, जबकि ukraine ने यहाँ पे ऑलरेडी कंफर्मेशन दे दी है कि वो नाटो को ज्वाइन नहीं करने वाले हैं। तो युद्ध शुरू करने के पीछे जो मेन कारण था प्रेसिडेंट व्लादिमीर putin का, वो ये था कि ukraine ने यहाँ पे मंशा दिखाई थी कि वो नाटो को ज्वाइन करना चाहते हैं, लेकिन अब ukraine ने कंफर्म कर दिया कि वो नाटो को नहीं ज्वाइन करेंगे। लेकिन फिर भी यहाँ पर ये लग रहा है कि ये वाला जो युद्ध है, ये वाली जो वॉर है, ये यहाँ पे खत्म नहीं होने वाली है। और इसी बीच एक सोल्यूशन की तरह पेश किया जा रहा है, that is the option of Finlandization. आपको बताना चाहूंगा कि ये वाली ऑप्शन आज से लगभग डेढ़ महीना पहले भी पेश करी गई थी। उस टाइम पर युद्ध शुरू नहीं हुआ था। उस टाइम पर जो फ्रांस के राष्ट्रपति हैं मिस्टर इमैनुअल मैक्रॉन, ये बेसिकली दौरे पर गए थे और इन्होंने बात करी थी putin के साथ कि क्यों ना हम लोग ukraine की Finlandization की बात करें, लेकिन उसके बाद इस टॉपिक को एक बार दबा दिया गया और अब फिर से ये चीज सामने आई है। आप यहां पे देखिए फरवरी टेन की ये खबर है, Finlandization for Ukraine, Macron's report reported comment hits a nerve in Kyiv. Now ये चीज क्या है और ये चीज दोबारा क्यों सामने आई है, इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। पहले इसके टर्म के मीनिंग को समझ लेते हैं। Finlandization अगर मैं आपके साथ बात करूं, हिंदी में आपको समझाता हूं बड़ी आसानी से। बेसिकली इसमें क्या है कि मॉस्को और पश्चिम के बीच सख्त तटस्थता की नीति को संदर्भित करता है जिसका Finland ने शीत युद्ध के दशकों के दौरान पालन किया था। यानी कि ये जो पूरी की पूरी पॉलिसी है, ये पहली बात तो Finland के नाम से जुड़ी हुई है। ये एक ऐसी नीति है जिसमें कि बेसिकली Finland ने इस नीति को फॉलो किया सो that strict neutrality बनी रहे between Moscow and the western countries. So Finland, उन्होंने कहा कि हम लोग ना मॉस्को के साथ हैं ना हम लोग वेस्टर्न कंट्रीज के साथ हैं, हम बेसिकली यहाँ पे क्या है, न्यूट्रल हैं, हम बेसिकली यहाँ पे तटस्थ हैं। इसके बाद इन्होंने कहा तटस्थता का सिद्धांत मित्रता, सहयोग और पारस्परिक जो सहायता के समझौते में निहित था, जहां पर एक ट्रीटी साइन करी गई थी जो कि Finland और उस टाइम पे यूएसएसआर के बीच में साइन करी गई थी। इस ट्रीटी का नाम था agreement of friendship, cooperation and mutual assistance, जो कि अप्रैल 1948 में साइन करी गई थी और उस पर्टिकुलर ट्रीटी के अंदर इस प्रिंसिपल ऑफ न्यूट्रलिटी को भी इंक्लूड करवाया गया था। इस ट्रीटी में क्या लिखा गया था? आर्टिकल 1 था ट्रीटी का, इसमें यह लिखा गया था कि मान लीजिए कल को Finland के ऊपर किसी प्रकार का भी कोई सशस्त्र हमला होता है जर्मनी के बाद के द्वारा या फिर किसी और स्टेट के द्वारा जो कि जर्मनी के साथ मिली हुई है, उस केस में Finland will true to its obligation fight to repel the attack. बल्कि साथ में यूएसएसआर ने यह भी कहा कि हम लोग आपकी सहायता भी करेंगे। Finland in such cases will use all its available forces for defending its integrity by land, sea and air and will do so within the frontiers of Finland with the assistance of or jointly with the Soviet Union. तो ये वाला यहां पर पूरा का पूरा समझौता था जो कि Finland और उस टाइम के सोवियत यूनियन के द्वारा साइन किया गया। अब इस समझौते के कुल मिला के दो प्रमुख हिस्से हैं। पहला हिस्सा था कि आप लोग अपनी जो फॉरेन पॉलिसी है उसको लेकर आप लोग न्यूट्रल रहेंगे और आपके ऊपर अगर कोई अटैक होता है तो हम लोग आपको यहाँ पे हेल्प करने पहुंच जाएंगे। इसके अलावा यह भी था कि Finlandization वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा एक शक्तिशाली देश एक छोटे पड़ोसी देश को अपनी विदेश नीति के नियमों का विरोध करने से रोकता है, जबकि उसे अपनी नाम मात्र की स्वतंत्रता और अपनी राजनीतिक व्यवस्था को बनाए रखने की अनुमति देता है। नाउ यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड क्या था कि एक तरफ तो आपको कहा जा रहा है कि आप लोग हमारे नक्शे कदम पर चलेंगे, जो जैसा हम बोलेंगे वैसा आपको करना पड़ेगा, लेकिन एट द सेम टाइम उनको अलाउ किया गया है to keep their independence and their own political system. Hindi में इसको पढ़ेंगे तो नाम मात्र वर्ड इस्तेमाल किया गया है, कहने का मतलब साफ है कि आपकी जो इंडिपेंडेंस है वो केवल नाम मात्र की है और आपकी जो मोस्टली पॉलिसीज हैं वो लोग हम लोग ही यहाँ पे डिटरमाइन करने वाले हैं। एक तरीके से ऐसा मान लीजिए कि ये एक बहुत बड़ी इंसल्ट मानी गई थी Finland के लोगों के लिए, क्योंकि उस टाइम पे Finland की विदेश नीति कंप्लीटली सब्जुगेट हो चुकी थी, सोवियत यूनियन के अंतर्गत आ चुकी थी। नाउ Finland ने ऐसा क्यों किया था? बिकॉज Finland दोस्तों अगर आपको ध्यान होगा, इसका मैप आपके सामने पेश कर रहा हूं, ये यहाँ पे Russia का बॉर्डर है जो कि Finland के साथ टच करता है। ये Finland की कैपिटल है हेलसिंकी के नाम से, और यहाँ से कुछ ही दूरी पे आपको देखने को मिलता है सेंट पीटर्सबर्ग। जो सेंट पीटर्सबर्ग के नाम से एरिया है, ये आपको बता दूं यूएसएसआर का कैपिटल था, और ये क्योंकि बिल्कुल इसके नजदीक था इसीलिए Russia ने ये वाला जो आपका डील था Finland के साथ यहाँ पे किया था, टू मेक श्योर कि Finland कल को कहीं यूएसए के साथ ना चली जाए, कल को कहीं Finland जो है वो नाटो का मेंबर ना बन जाए। इसका फायदा Finland को कैसे हुआ? सो, इसका फायदा Finland को डेफिनेटली हुआ। क्यों? Because the treaty protected from being attacked और incorporated into the USSR like the rest of the states. क्योंकि इन्होंने बोल दिया कि हम लोग न्यूट्रल हैं तो प्लीज हमारे ऊपर अटैक मत करना। और साथ ही में जो यहां पर आप देख सकते हैं ना, ये एस्टोनिया, लातविया और लिथुआनिया यूएसएसआर की हिस्सा बन चुकी थी ये वाली कंट्रीज। Finland ने कहा कि प्लीज हमें आप लोग यूएसएसआर का हिस्सा भी मत बनाना। तो ये फायदा Finland को देखने को मिला because of the treaty of जो हमने अभी आपको बताया Finlandization.
It allowed the country to pursue the path of democracy and capitalism while staying out of the conflict between the great powers. उन्होंने कहा कि हम लोग डेमोक्रेसी और कैपिटलिज्म को फॉलो करना चाहते हैं, हम लोग को कोई मतलब नहीं है कि कोल्ड वॉर में क्या चल रहा है, आप लोग आपस में क्या कर रहे हैं, हमें इससे अलग रखो, हम लोग हमारी जो डेमोक्रेसी और कैपिटलिज्म की नीतियां हैं इनको आगे बढ़ाना चाहते हैं। इन्होंने हर बार क्या किया, इन्होंने हर बार न्यूट्रल पोजीशंस यहाँ पे ली on which the Soviet Union and the West disagreed. मान लीजिए कोई मुद्दा सामने आया, कोई कॉन्फ्लिक्ट सामने आया, तो इन्होंने कहा अगेन हमें कोई मतलब नहीं है, हम लोग टोटली यहाँ पे न्यूट्रल हैं। इनफैक्ट ये नाटो और यूरोपियन मिलिट्री पावर से भी बहुत दूर रहते थे और इनफैक्ट इन्होंने सोवियत यूनियन के साथ भी कोई मेजर यहाँ पे मिलिट्री अलायंस फॉर्म नहीं किया था। अब बात यह आती है कि क्या ये सेम चीज आज यूक्रेन के लिए फॉलो करी जा सकती है? तो दोस्तों जी हाँ, ये चीज यूक्रेन के लिए आज फॉलो करी जा सकती है। क्यों? क्योंकि 2014 की बात है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल एक्सपर्ट मान लीजिए जो कि पहले यूएसए के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर रह चुके हैं, जिनका नाम है ब्रेजिंस्की। इन्होंने यहां पर क्या कहा, इन्होंने कहा कि if we want a solution which is constructive it has to be based on compromise and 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 I can envisage Ukraine evolving in the context of a constructive compromise into a country whose domestic and foreign policies will be somewhat similar to that of Finland. इन्होंने कहा कि अगर Finland की तरह यूक्रेन भी वही वाला जो समझौता है वो आज कर ले Russia के साथ, ये वाली बात इन्होंने 2014 में कही थी जब Russia ने क्रीमिया को अनेक्स किया था, तो शायद यूक्रेन को यहाँ पे काफी फायदा हो सकता है। इनफैक्ट एक और ओपन एडिटोरियल भी आया था, ऑपेड भी आया था, जिसमें कि इन्होंने कहा था the US could and should convey clearly to Mister Putin that it is prepared to use its influence to make certain that a truly independent and territorially undivided Ukraine pursues policies towards Russia similar to those so effectively practiced by Finland. कि अगर आप लोग यहाँ पे यूक्रेन को छोड़ दें, अगर आप लोग यूक्रेन के साथ कोई दखलंदाजी ना करें और अगर आप लोग वही वाला समझौता जो आपने Finland के साथ किया था वो यूक्रेन के साथ कर लें, तो शायद आज के टाइम पे सबका फायदा हो सकता है, जिसमें कि Russia हुआ, यूरोप हुआ और यूक्रेन हुआ, इन तीनों को ही कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन इस चीज को ऑब्वियसली Russia के द्वारा उस टाइम पर नहीं माना गया था। सो, आज क्या हमें ये लगता है, इवन दो एक्सपर्ट्स ये मानते हैं कि ठीक है ये बहुत अच्छी चीज़ है, अगर ये हो जाता तो बहुत अच्छी बात है, शायद युद्ध यहाँ पे समाप्त हो सकता है, लेकिन क्या आपको ये लगता है कि putin इस चीज़ को लेके मानेंगे? ना, हमने आपको बताया कि Finland काफ़ी लंबे टाइम से न्यूट्रल है, 1948 से Finland न्यूट्रल चल रहा है और Finland जो है वो कहीं दखलंदाजी नहीं देता। लेकिन आज से दो हफ्ते पहले की बात है, Finland के लोगों से एक पोल करवाई गई जिसमें कि तिरपन प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो कि Finland के हैं, जो कि अब सपोर्ट दिखा रहे हैं कि वो लोग नाटो को ज्वाइन करना चाहते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं why Finland wants to join NATO and why Russia has objections to it. Now seeing this thing कि Finland अब नाटो को ज्वाइन करना चाहता है, कल को हो सकता है कि आज Russia Ukraine के साथ ये वाली डील कर ले, लेकिन कुछ साल बाद यूक्रेन फिर से ये बोले कि हम लोग नाटो को ज्वाइन करना चाहते हैं। सो, इसको लेकर भी एक आर्टिकल सामने आया था कि putin कभी भी यूक्रेन को Finland में तब्दील नहीं होने देंगे। अब आप देखिए 2012 की बात है, उस टाइम पे केवल तेरह फीसदी यूक्रेनियन का ये मानना था कि नाटो को ज्वाइन कर लेना चाहिए।
अगस्त 2019 में ये वाली संख्या बढ़कर के 36% हो गई थी और अभी 2021 में ये संख्या बढ़कर के 53% तक पहुंच चुकी थी। नाउ धीरे धीरे यहाँ पर जब परसेंटेज ऑफ पीपल जो कि नाटो को ज्वाइन करना चाहते हैं वो बढ़ रहे हैं। सो आई थिंक putin कभी भी इस ऑप्शन को यहाँ पर नहीं होने देंगे, कभी भी इस चीज़ के लिए नहीं मानेंगे। सो इवन दो एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि जी हाँ इससे युद्ध रुक सकता है, लेकिन क्या ये होगा? आई थिंक ये होना काफ़ी इम्प्रॉबेबल लग रहा है, सीइंग जिस तरीके से putin यहाँ पे अग्रेसिवली अटैक कर रहे हैं, सीइंग जिस तरीके से यहाँ पे यूक्रेनियन लोग नाटो का साथ देने में इंटरेस्टेड दिख रहे हैं। सो ये थी छोटी सी video regarding the concept of Finlandization. आपको क्या लगता है कि क्या ये आपको देखने को मिलेगा या नहीं आने वाले टाइम में? आप बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। जाने से पहले बताना चाहूंगा, Unacademy आपके लिए बहुत ही शानदार ऑफर लेकर आया है, जिसमें कि आप लोग ANIUPSC कोड इस्तेमाल करते हुए डायरेक्ट 20% का डिस्काउंट ले सकते हैं और 3 महीने का आपको यहाँ पे एक्सटेंशन भी दिया जाएगा। साथ ही में अगर आप लोग ये कोड यूज करते हैं तो मेरी पर्सनल गाइडेंस और व्हाट्सएप ग्रुप में भी आपको ऐड किया जाएगा और आपको ये वाले बैचेस अवेलेबल करवाए जाएंगे जो कि ऑलरेडी शुरू हो चुके हैं। इसके साथ ही में आपको मेरे द्वारा भी ये वाले बैचेस अवेलेबल करवाए जाएंगे। और ऑल्सो आप लोग टेस्ट सीरीज में भी एनरोल कर सकते हैं यूजिंग द कोड ANIUPSC। ये वाला आपका 6 महीने का ऑफर है, ये वाला आपका 12 महीने का ऑफर है, जिसमें कि आप लोग डायरेक्टली एनरोल कर सकते हैं। इसी नोट पे आपसे लेता हूं विदा। Thank you so much for listening. Stay tuned and stay safe.